आपको ये कहा जा रहा है, ये थार देते हुए कि भाई खूब सट्टा खेलिए। अब सट्टा कह रहे हो सर, सट्टा तो कहीं नहीं कहा, लेकिन एक टर्म एंड कंडीशन है, इस पे एक स्टार मार्क कर लो कि स्टार है कि मेरा स्टूडेंट होना आवश्यक है। अगर सच में बच्चों को मोटिवेट करना ही मकसद था तो आप अभी ही कह देते कि हाँ ठीक है भाई, हम आपको इतनी गाड़ियां देंगे, वो किसी भी टॉपर को देंगे, किसी भी टॉपर को, कि किस एजुकेटर के आपको कितने फैन क्लब मिले। फैन क्लब पे बेसिकली आप वो हर चीज कर सकते हैं जो आप अपने चैनल पर नहीं कर सकते। 99% फैन क्लब जो है वो फर्जी हैं, खुद बनाए गए हैं, बनवाए गए हैं। कोई जो है बिना यूनिफॉर्म के टोपी पहन रहा है, कोई टोपी पहना रहा है। हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार, मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो पिछले तीन चार दिनों में जो भी यूट्यूब पर बातचीत चल रही है उसको देखते हुए सुनते हुए बड़े प्रसन्न है ना काफी सारे स्टूडेंट्स कि अपने को गाड़ी मिलेगी। अब कुछ लेकिन चिंतित भी हैं इस बात को लेके कि यार गाड़ी मैं पार्क कहाँ करूंगा, पार्किंग का अपने पास स्पेस ही नहीं है। अब कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे कमेंट किया, एक स्टूडेंट ने मुझे व्हाट्सएप भी किया कि सर आप क्या दे रहे हो, देखो ऐसा ऐसा चल रहा है मार्केट में। तो देने के लिए दिया जा सकता है, कैसे दिया जा सकता है उस पर भी मैं बातचीत करूंगा, बट ये एक बहुत अनएथिकल तरीका होगा, बहुत गंदा तरीका होगा। देखो मैं ये नहीं कह रहा कि कभी किसी ने एज अ गिफ्ट या as a gesture of gift कुछ नहीं दिया, बट इतने बड़े लेवल पर अगर मैं एसएससी के फील्ड की बात करूं तो इतने ज़्यादा बच्चों को बोलते हुए ये दूसरी बार किया जा रहा है। एक बार 2018 में हुआ था, एक चैनल था पाठशाला नाम से, आगे पीछे कुछ था, वो ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं। और दूसरा अब ये हो रहा है। इसको अनएथिकल और मैं गलत क्यों कह रहा हूं उस बारे पर अभी चर्चा करेंगे, ठीक है। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो कहेंगे अरे सर आप भी ऐसे कर लो, आपको किसने रोका है, क्या है। तो यार वो सारी बात एक बार एंड में मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि वो बस सुनने में अच्छा लगता है कि सत्य को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, बट आज की डेट में सत्य को ही प्रमाण देना पड़ता है कि भाई ये सत्य है, ठीक है। अगर आप किसी भी एजुकेटर के, किसी भी टीचर के, मैडम के अंधभक्त नहीं है ना, न्यूट्रल होते हुए अगर आप इस बातचीत को सुनेंगे तब आप एक बेहतर डिसीजन बना पाएंगे कि भाई ये सही किया जा रहा है, गलत किया जा रहा है। बस चंद मिनट आपके चाहिए, ठीक है। किसी का अंधभक्त बनने से ना फायदा कुछ नहीं है, नुकसान ही हो जाएगा कि chikni chupdi बातों में हम आ गए और बाद में हमारा बेवकूफ बन गया, जैसे बाबा लोग बना देते हैं। आजकल जो है मेन बातचीत बहुत अच्छी सी करनी है बस, और उसके अलावा कुछ नहीं। सक्सेस आपको यार किसी भी एजुकेटर का अंधभक्त बनने से नहीं मिलने वाली है, जितनी जल्दी आप समझ जाए उतना बेहतर है। सक्सेस आपको आपकी हार्ड वर्क, आपकी मेहनत ही दिलाने वाली है, ठीक है। तो बिना किसी विलंब के बातचीत पर आते हैं। आपको ये कहा जा रहा है ये थार देते हुए कि भाई खूब सट्टा खेलिए। अब सट्टा कह रहे हो सर, सट्टा तो कहीं नहीं कहा। आप इंटेंशन को समझिए, बातों में क्या रखा है। देखिए अब आपको कितने रुपए की थार मिल रही है? साढ़े तेरह लाख में एक अच्छी थार आ जाती है। लेट सपोज़ एक पंद्रह लाख पकड़ लेते हैं, पंद्रह लाख रुपए एक स्टूडेंट को मिल जाएँगे। मैंने ये कहा कि भाई मैं आपको पंद्रह लाख रुपए दूँगा, गाड़ी वाड़ी छोड़ो, अगर आप टॉप टेन में आते हो, ठीक है, या टॉप फाइव में आते हो, मैं कुछ भी एक नंबर कह दूँ उसमें अगर आते हो तो मैं आपको पंद्रह लाख रुपए दूँगा। बहुत अच्छी बात है सर, आप इतने महान हैं। लेकिन एक टर्म एंड कंडीशन है, इस पे एक स्टार मार्क कर लो कि स्टार है कि मेरा स्टूडेंट होना आवश्यक है। अब यहाँ दोनों हाथों में लड्डू हो गए, क्योंकि अब पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे तो काफी सारे स्टूडेंट पढ़ने के लिए एडमिशन नहीं लेंगे, इस वजह से एडमिशन लेंगे कि भाई पंद्रह लाख मिल सकते हैं। तो सट्टा क्या कहता है कि एक टिकट खरीदी जाती है, तो let us suppose मेरा कोर्स आठ सौ रुपए का है, तो आठ सौ रुपए की टिकट खरीदने पर आपको पंद्रह लाख रुपए मिल सकते हैं। जीरो भी पता नहीं ऊपर नीचे ना हो जाए, one ten hundred thousand ten lakh ten lakh, पंद्रह लाख रुपए मिल सकते हैं, इतने की टिकट खरीदनी है। ये वही चीज बन चुकी है, है ना। खूब सारे लोग हमारे बारे में जान जाएँगे, दस लोग बात करें, क्योंकि गलत को तो सब गलत ही कहेंगे ना। इतने बड़े लेवल पे खुलेआम बोल रहे हैं कि हम ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे, कि भाई आप जो है आठ सौ रुपए दो, इतने मिल सकते हैं। आप मुझसे एक स्टूडेंट क्या सोचे कि यार मैं इससे पढ़ूं चाहे ना पढ़ूं, मेरा कोर्स लेने में क्या दिक्कत है आपको, आठ सौ रुपए दोगे तभी आप इस पंद्रह लाख के लिए एलिजिबल बनोगे। और डिटेल में भी हम आगे आएँगे, मैथ्स आपकी इसको आगे करवाऊंगा। यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो क्या है, अगर आप इन दोनों का अनुपात निकालेंगे, थोड़ी सी मैथ की बात करें तो एक अनुपात अठारह सौ पिचहत्तर आएगा। आपका एक रुपए का रिस्क है, लेकिन आपको एक रुपए का अठारह सौ पिचहत्तर गुना मिल सकता है। तो भाई इससे अच्छा तो फिर ड्रीम इलेवन खेल लो ना, पचास सौ रुपए लगा के करोड़ों मिल सकते हैं। सट्टा ही तो खेलना है कि भाई कहीं मेरा नंबर आ गया तो। अगर सच में स्टूडेंट को मोटिवेट करना होता तो उसके लिए क्या करना चाहिए था, उस पर भी आगे बढ़ते हैं। देखिए इस प्राइस को देने के तीन तरीके हो सकते थे, ठीक है। क्या क्या तीन तरीके हो सकते थे? पहला तरीका हो सकता था केस वन, कि भाई जो अभी कहा गया कि भाई जो टॉपर है उसको हम प्राइस तो देंगे, लेकिन कंडीशन ये है कि वो मेरा स्टूडेंट होना चाहिए। तो ये बात आपको पहले ही बता दी एग्जाम होने से कि आपको एक प्राइज दिया जाएगा अगर आप मेरे स्टूडेंट होगे तो क्या होगा, नंबर ऑफ कोर्सेज क्या ज्यादा नहीं बिकेंगे, क्या इस वजह से जो ज्यादा लोग एटलीस्ट जान नहीं जाएँगे। एक बात और आपको बता दूँ, एजुकेशन फ़ील्ड में सात आठ साल हो गए, बहुत जगह काम भी किया है। यहाँ पर कोर्स उसका नहीं बिकता जो अच्छा पढ़ाता है, कोर्स यहाँ पर उसका बिकता है जिसको ज्यादा लोग जानते होते हैं। स्टूडेंट ये नहीं देखता कि बेटर कौन पढ़ा रहा है, स्टूडेंट बस ये देखता है अच्छा मैं इसको जानता हूं बस, वो दूसरे को देखता ही नहीं, दूसरे को जानता ही नहीं, बस जिसका नाम है, बोलते हैं ना क्या, जो दिखता है वही बिकता है, बस वो कौन कितने अच्छे लेवल पे कर सकता है, बस वही चीज चल रही है। तो बस मैं अपने स्टूडेंट्स को दूँगा तो जहाँ से मेरे ज्यादा कोर्सेज सेल हो जाएँगे।
अभी मैथ्स पे आगे आएँगे। दूसरा केस इससे बेटर क्या हो सकता था, लेकिन लेकिन इसमें क्या होता, इसमें जो है हमारे एक बार का इन्वेस्टमेंट चला जाता। समझ में आ रहा है कैसे? केस टू होता कि भाई टॉपर को दूँगा मैं और अपने ही टॉपर को दूँगा, अपने ही स्टूडेंट को दूँगा, लेकिन वो सरप्राइज दूँगा। मतलब ये बात न कहकर जब टॉप मारते तो अपने पाँच बच्चों को, दस बच्चों को, पंद्रह बच्चों को, जितने भी बच्चों को चाहते उनको ये गाड़ी गिफ्ट करते। लेकिन उससे क्या, उससे जो बेनिफिट तो जरूर होता। Let us suppose कि इस बार सीजीएल में जो फाइनल बच्चा सिलेक्ट होता है टॉप हंड्रेड में, मैं उसको बीस लाख दे दूँ तो डेफिनेटली मेरे क्या कोर्सेज ज्यादा नहीं बिकने लगेंगे कि यार ये सर तो बीस लाख दे देते हैं तो चलो एक ही बच्चे को दे देते हैं, अगर टॉप हंड्रेड में आता है तो दो तीन को भी दे देते हैं, चलो इनके कोर्स में एनरोल कर लेते हैं। लेकिन, लेकिन इसका जो पैसा है वो मुझे एक साल के बाद मिलेगा। पहली इन्वेस्टमेंट कहाँ से जाएगी? अपनी पॉकेट से। ठीक है, इसकी कैलकुलेशन पर अभी हम आएँगे। ठीक, आप ही बताना कि कौन सा तरीका बेस्ट है। अगर सच में बच्चों को मोटिवेट करना ही मकसद था तो आप अभी ही कह देते कि हाँ ठीक है भाई, हम आपको इतनी गाड़ियाँ देंगे, वो किसी भी टॉपर को देंगे, किसी भी टॉपर को। अरे भाई जितने भी बच्चे सिलेक्ट होते हैं वो यूट्यूब पर दस एजुकेटर को देख चुके होते हैं, तो स्टूडेंट एक तरीके से, एक तरीके से सबका स्टूडेंट हो गया। ये टर्म एंड कंडीशन क्यों लगाना? अगर मोटिवेशन देना, हमारा मकसद क्या है? मोटिवेशन देना, यही तो कह रहे हैं, हमारा मकसद मोटिवेशन देना है। तो बच्चों को ये कहेंगे ना कि टॉप टेन में जो भी आता है, चाहे वो मेरा स्टूडेंट हो चाहे ना हो, मैं चाहता हूं आप खूब जोश से पढ़ें, मैं आपको क्या दूँगा, जो भी है एक्स वाई जेड चीज दूँगा, एनी टॉपर। लेकिन कंडीशन अपना बेसिक कॉमन सेंस लगाओ कि भाई क्यों कहा जाता है नहीं मेरे ही स्टूडेंट को ये पैसा बाद में मिलेगा, ये पहले। चलिए मैथ्स पर भी आ जाते हैं, फाइनल मैथ्स पर आते हैं। किसी भी ऑफलाइन स्टूडेंट, किसी भी ऑफलाइन आपने कोचिंग में पढ़ाई करी होगी, है ना, पहले करी होगी, बाद में करी होगी। देखो आठ दस हजार बच्चे पढ़ रहे होते हैं, उसमें से सिलेक्शन टॉप पर आना तो दूर, सिलेक्शन ही चंद बच्चे ले पाते हैं, तो टॉप में तो बहुत कम आ पाएँगे। तो अगर मैं ये आपको कह दूँ कि भाई पंद्रह लाख रुपए मिलने वाले हैं, अगर मैं कह दूँ पंद्रह लाख रुपए उस बच्चे को मिलेंगे जो टॉप टेन में आएगा, तो आपको क्या लगता है ऑनलाइन, ऑनलाइन तो इतना बड़ा मार्केट है, कितने बच्चे एडमिशंस ले सकते हैं? मान के चलो कि जब पता ही है, जब मैं, जब ये वीडियो जो है बीस लाख पच्चीस लाख बच्चों तक पहुँच जाए कि भाई वो सर तो ये देने वाले हैं, बीस पच्चीस लाख बच्चों तक पहुँच जाए, तो कितने बच्चे एडमिशन लेंगे? भाई वही दिमाग काम करे सट्टा कि चल यार ले लेते एडमिशन, क्या जा रहा है, जितना भी लेंगे प्रॉफिट में ही रहेंगे, क्योंकि पैसा बाद में देना है, मिलेगा पहले। Let us suppose अगर दस हजार एडमिशन हुए, ध्यान से समझना मेरी बात को, अगर दस हजार एडमिशन हुए कितने टॉपर निकल जाएँगे इसमें से? खुद सोचो छोटे दिमाग से, एक से दो टॉपर निकलेंगे। अगर निकल गए तो दो टॉपर, टॉप टेन में आना है, सिलेक्शन नहीं, टॉप टेन में आना है, तो दो बच्चों के कितने लाख चले गए? तीस लाख चले गए। आठ सौ रुपए का कोर्स है, आठ सौ रुपए का कोर्स है, इतने रुपए जेब में आ गए, कितना हो गया? One ten hundred thousand ten lakh ten, oh my god, गोलमाल है, है? तीस लाख रुपए मैक्सिमम देने पड़ सकते हैं, अस्सी लाख रुपए पॉकेट में आ जाएंगे, बढ़िया यार। हो सकता है जीरो भी हो जाए यहां पर, देना ही ना पड़े अस्सी लाख, सीधे पब्लिसिटी अलग, मस्त तरीका है नहीं है। कोई इस पे फोकस मत करो पढ़ाना कैसा है क्या है, सबने पढ़ाया है, सबने स्टार्टिंग के डेढ़ दो साल जी तोड़ पढ़ाया है, ठीक है। अब अगर पचास हजार एडमिशंस हो गए, अगर पचास हजार एडमिशन हो गए, कितनी गाड़ियां जा सकती है, कितना पैसा जा सकता है, आधा जा सकता है, कितना जा सकता है, आधा, आधा मतलब कितना, पंद्रह, तो पंद्रह इंटू में पंद्रह यानी टू पॉइंट टू फाइव करोड़ जा सकता है, इतना ही अमाउंट जा सकता है। और पचास हजार कोर्स सेल हो गए, मैथ्स कर पा रहे हो ना, तो इंटू में आठ सौ कर दोगे तो कितना पैसा आ जाएगा, तो मेरे हिसाब से चार करोड़ रुपया आ जाएगा। और एक ये अमाउंट कम भी हो सकता है, ये नहीं है कि इस पचास हजार में सब सिलेक्शन। तो यार उस चीज को समझिए, अगर सच में मोटिवेशन देना है, इतना ही पैसा उमड़ रहा है, इतना ही अहंकार आ चुका है अगर पैसे का, तो ये टर्म एंड कंडीशन नहीं लगानी चाहिए थी, ये हमारा ही स्टूडेंट होना चाहिए। देखिए इतनी बातें होने के बाद भी ना हो सकता है, हो सकता है कि कुछ बहुत कम से स्टूडेंट ऐसे होंगे या कोई एजुकेटर आगे बोल सकता है कि और आप भी ऐसा करो, आपको किसने रोका है ना, कुछ ऐसा बोल सकते हैं कि आपने अनएथिकल कोई तरीका अपनाया होगा या नहीं अपनाया, तो उसका प्रमाण देने के लिए कुछ फैन क्लब पर हम बात कर सकते हैं या टॉक्स करके कुछ जो चैनल्स होते हैं, आपने काफ़ी सारे देखे होंगे और आपको लगता है किसी फैन ने बनाया है। अगर ऐसा होता तो एक एजुकेटर से ज़्यादा लोग एक्टर्स को जानते हैं, ऐश्वर्या राय है, अमिताभ बच्चन है, है ना, अक्षय कुमार है, ऋतिक रोशन है, इनका कोई फैन क्लब आपको एक बार यूट्यूब पर सर्च करिए नहीं मिलेगा। ये फैन क्लब की जो प्रथा है यूपीएससी वाले कुछ एजुकेटर्स ने शुरू करी थी, जो आपको शॉर्ट्स के रूप में कुछ यूपीएससी वाले एजुकेटर के बहुत सारे शॉर्ट्स दिखते हैं, वहां से चीजें शुरू करी गई कि अपना चेहरा जो है चमकाया जाए, क्योंकि एक स्टूडेंट जो है उस एजुकेटर के ही कोर्स देखेगा या खरीदेगा जिसको उसने देख रखा है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है फेमस होना, कैसे भी हो जाओ। तो अच्छा, और आपको कैसे पता चला सर ये कि भाई कुछ मेल्स आते हैं कि सर हम आपका जो है फैन क्लब बना देंगे, इतना इतना चार्ज होगा। तो भाई मैं भी बनवा सकता था कि या खुद भी बना सकते थे या एक आधी स्टूडेंट हमारे नीचे काम कर, उनसे ये काम करवाया जा सकता था। लेकिन ये बात ना अनएथिकल लगी, और केवल मैं ही नहीं हूँ कि जिनने अपने इस तरीके के फैन क्लब्स नहीं बनाए। जैसे I think Aman Vashisht sir हैं इंग्लिश के, फिर अपना आरबी चैनल के शुभम जैन सर हैं, फिर इवन कोचिंग के भूतेश सर, ऐसे बहुत सारे और एजुकेटर्स हैं, पवन राव सर हैं, जिनके अगर फैन क्लब एक आधी माइट भी हो सकता है, एक एक, तो उस पर कुछ बहुत ज़्यादा कॉमेडी, शायरी, फालतू की चीज़ें नहीं हुई, कुछ पढ़ाई वाली चीज़ें मिलने के आपको आसार है। आप ये चेक करना। और मेरी आप सबसे ये हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है सभी स्टूडेंट से कि एक बार थोड़ा ना इस वीडियो के कमेंट में बता भी देना कि आपने जो देखा ना दस पाँच मिनट, जिनके पास टाइम है, जो भी मेंस नहीं देने वाले, कि किस एजुकेटर के आपको कितने फैन क्लब मिले। फैन क्लब पे बेसिकली आप वो हर चीज कर सकते हैं जो आप अपने चैनल पर नहीं कर सकते। 99% फैन क्लब जो है वो फर्जी हैं, खुद बनाए गए हैं, बनवाए गए हैं। अब ये वैसे मैं ये नहीं कहूँगा कि ये गलत है, ये अब जो है ना समय की डिमांड बन चुकी है। पहले किसी ने बनाया, उसने खूब फायदा उठाया, उसके बाद यार देखते हुए मुझे भी लगता है कि मुझे बनाना चाहिए, बनाना पड़ेगा। उसका रीजन लॉजिक भी आपको समझाता हूँ, बट अब तक नहीं था।
फिर किसी को इसको देखते हुए कि फिर यार नहीं यार हमें आवश्यकता है, क्योंकि यार वरना तो पॉपुलैरिटी तो यहीं से मिलेगी कि मैं घर, मैं जो है फैन फैन क्लब पे फैन ने बना के क्लास में से दे दिया। भाई ये स्क्रिप्ट होती है इसकी भी, इस चीज़ों की भी स्क्रिप्ट की मैं वहां पर नाचूंगा और वो वीडियो जो है यहाँ पर शॉर्ट्स में डाल दी जाएगी। मैं जो है किसी पे गुस्सा कर जाऊँ, वो वीडियो मैडम मैडम वाली वीडियो भी देखी होंगी ना, वो सब स्क्रिप्टेड रहता है। मन नहीं माना कि यार बच्चे का टाइम वेस्ट नहीं करा सकते। एक वो स्टूडेंट जिस वजह से हम काफ़ी हद तक फाइनेंशियली फ्री हो पाए, जो मुझ पर भरोसा करता है, मैं उसका विश्वास घात करूं। होता है कुछ होता है नहीं यार और पैसा कमाना, पैसा कमाने की कोई लिमिट नहीं है, बट वो चीज़ नहीं करी, बट अब करी जाएगी, लेकिन उसमें कुछ बढ़िया बातें ही बताई जाएंगी ना। उसमें मैं घर दिखा रहा, ना बंगला दिखा रहा, ना गाड़ी दिखा रहा, ना फ़ोन दिखा रहा, ना मैं कहाँ घूम रहा हूँ वो दिखा रहा, कुछ फालतू की चीज़ नहीं, न न शेर व शायरी, न डांस गाना बजाना, कुछ नहीं, कोई कॉमेडी वगैरह नहीं है। कई लोग देख रहे हैं ये सब काम कर रहे हैं, कोई जो है बिना यूनिफॉर्म के टोपी पहन रहा है, कोई टोपी पहना रहा है, कोई नहीं, बस हमें पब्लिसिटी चाहिए। क्योंकि फैन क्लब के जो चैनल्स होते हैं, आप देखना कईयों के आपको पंद्रह पंद्रह बीस बीस चैनल मिलेंगे, बताना मुझे कमेंट करके ताकि दुनिया भी देखे, बाकी लोग देखें। यहाँ पर जो व्यूज आते हैं, फिर बच्चे को पता अच्छा ये एसएससी में पढ़ाते हैं, फिर वहां से जाके मेन चैनल पर बच्चा पहुंचता है। आप देखेंगे उस पर सब बातें आपको बता दी जाएंगी, भाई ये हमारे बारे में डिटेल है।